स्टॉक मार्केट का कॉन्सेप्ट क्या है पता है आपको? आप में से बहुत सारे लोग काम भी करते होंगे, सोचते भी होंगे, रोजमर्रा की जिंदगी में अपने स्टॉक मार्केट को लेकर हाथ पैर कुछ ना कुछ चलाते रहते होंगे, लेकिन आपको पता है स्टॉक मार्केट एक्चुअली चीज क्या है? जिस दिन आप उसका अंदर का समझ जाओगे ना, उस दिन सारा खेल ही बदल जाएगा आपके लिए। जिस दिन आप वो समझ जाओगे कि ये एक्चुअली बाजार जो है ये क्यों बना हुआ है, ये बाजार बना है बहुत जो बड़े-बड़े कंपनियां हैं, कॉर्पोरेट्स हैं, जो काम करते हैं इंडिया में, उनके लिए वो एक जो इंटरेस्ट फ्री पैसा उगा सके। बैंक के पास अगर आज वो पैसा लेने जाते हैं, उनको अपना धंधा बढ़ाना है, बैंक के पास जब वो पैसे लेने के लिए जाते हैं तो बैंक उनसे इंटरेस्ट मांगता है, उनसे कोलेटरल मांगता है कि भैया कोई गारंटी दे दो हमें या इंटरेस्ट चाहिए। लेकिन जब वो यहां आते हैं, वो आपसे कहते हैं कि सर देखो मेरा ये धंधा है, मैं गाड़ी बनाता हूं और मेरी गाड़ी अच्छी बिकती है, तो क्या आप मेरे धंधे के अंदर कुछ पैसे लगाना चाहोगे, जिसको आप आईपीओ कहते हो। पैसे लगाना चाहोगे क्या आप उसके अंदर? अगर आप उसमें पैसे लगाते हो तो मैं आपसे यह वादा करता हूं कि मैं अगर अपने धंधे में कमाऊंगा तो मैं उसमें से कुछ हिस्सा आपको दूंगा। एक्चुअल तो यही है ना। हमने क्या है, हमने उसको ना ट्रेडिंग में कन्वर्ट कर दिया हर चीज को। कॉन्सेप्ट तो यही था ना। आप इस चीज को जितनी गहराई से समझोगे कि यहां पे जो भी कंपनी ट्रेड होती है वहां उसके पीछे एक भरी पूरी इंडस्ट्री है। वो आदमी धंधा कर रहा है कुछ, वो आदमी कुछ काम कर रहा है और उस काम से वो कमाई करेगा या नहीं कमाई करेगा, दो ही बातें हो सकती हैं। अगर कमाई करेगा तो आपको दे देगा, डायरेक्ट देगा या इनडायरेक्ट देगा। डायरेक्ट देगा आपको डिविडेंड के रूप में, इनडायरेक्ट देगा कि उसके स्टॉक का प्राइस ऊपर चला जाएगा जैसे जैसे वो कंपनी की ग्रोथ होगी, वैल्यूएशन ऊपर जाएगी। तो ये दो तरीके हैं। अब हम क्या करते हैं, हम उसके अंदर अंदाजे लगाते हैं कि इसका स्टॉक का रेट कैसे ऊपर जाएगा, क्या ऊपर जाएगा। उसके लिए हम कुछ स्टडीज का यूज करते हैं, टेक्निकल है, फंडामेंटल है, ये है, वो है।